ईरान में लगभग चार दशक पहले इस्लामिक क्रांति सफल हुई। उसके बाद से लेकर ईरान ने मध्य पूर्व में अपनी वस्तु स्थिति को, अपनी पोजीशन को मजबूत करने के लिए, और ये कह सकते हैं कि अकेले सबसे ज्यादा शक्तिशाली देश बनने के लिए अनेक समूहों को समर्थन दिया, वेपन दिया, सुविधाएं दी, फंड देना शुरू किया और उन्हें proxy forces कहा जाता है। यह आश्चर्यजनक बात है कि जहां विचारधारा के स्तर पर ज्यादातर लोगों का मानना यही है कि शिया और सुन्नी में आपस में नहीं बनती है, वहीं ईरान के proxy forces में शिया और सुन्नी दोनों तरह के संबंधित लोग ग्रुप में शामिल हैं। नमस्कार मित्रों, मैं हूं मनोज जायसवाल और आज आप लोग इधर जो सुन रहे हैं लगातार मीडिया में खूब चर्चा हो रही है Iranian proxy forces की, और फिर अब यह भी चर्चा होने लगी है कि क्या ऐसा है कि अब Israel ईरान के proxy forces को समाप्त करके ही दम लेगा। उसी पर चर्चा करने चल रहे हैं और इसमें जो सबसे मेन सोर्स मैंने इस्तेमाल किया है, आप सबको पहले ही बता दूं, काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशंस, जो कि आप जानते हैं वेस्टर्न है, यूएस की है। और इसमें सबसे बड़ी बात जो है, हम लोग जो करने चल रहे हैं इसका पूरा क्रक्स हम आपको अभी बताएंगे। ठीक है, चलिए आ जाते हैं अपने क्रक्स पर। तो देखिए, आप सभी जानते हैं कि proxy forces का मतलब क्या है। Proxy forces का मतलब हुआ कि किसी भी देश की जो उसकी अपनी आर्मी है, अपनी जो फोर्स है, उसके अलावा छद्म proxy लोगों को लड़ने के लिए भेजता है या proxy forces को समर्थन देता है और उन्हें अपने हितों के लिए इस्तेमाल करता है। ईरान के पास पूरे मिडिल ईस्ट में सबसे ज्यादा proxy force है और यहां खास बात यह है कि ऐसा क्यों करता है। तो देखिए, हर चीज के पीछे अपना एक उद्देश्य होता है। और ईरान क्या चाहता है? ईरान मध्य पूर्व में, मिडिल ईस्ट में अपनी हेजमनी, अपना वर्चस्व चाहता रहा है और दूसरी तरफ वो यह भी चाहता रहा है कि वेस्टर्न फोर्सेस को मिडिल ईस्ट से बाहर खदेड़ दे। और आप जानते हैं कि मिडिल ईस्ट में अमेरिका और नाटो का प्रेजेंस बहुत ज्यादा है।
ऐसे में अपने रीजनल ऑब्जेक्टिव्स को प्रमोट करने के लिए ईरान ने क्या किया, फोर्सेस यूज करनी शुरू की, proxy forces को यूज करना शुरू किया। proxy मतलब हिंदी में छद्म, यानी कि जो वो है वो वो नहीं है, है ना। कहने का मतलब ये हुआ कि लड़ तो रहा है Hezbollah, लेकिन वास्तव में वो लड़ रहा है किसके लिए? ईरान के लिए। लड़ रहा है हमास, तो किसके लिए? ईरान के लिए या ईरान के कहने पर। तो ऐसे जो मान्यता है, इसीलिए इसका नाम proxy forces रख दिया गया है। ये आपको क्लियर हो गया है। अब देखिए कि अपने क्षेत्रीय हितों को, तो अब ईरान का क्षेत्रीय हित क्या है, तो वही जो मैंने अभी कहा, बार-बार रिपीट करने की आवश्यकता नहीं। मिडिल ईस्ट में वह अपने आप को मजबूत करना चाहता है। और सबसे खास बात यह है कि लगभग चार दशक पहले जब वहां पर ईरान में इस्लामिक क्रांति सफल हुई, उसके पश्चात से ही ईरान के प्रशासन और शासन की यह रणनीति रही कि वह proxy forces को और ज्यादा स्ट्रॉन्गर बनाता चला जाए। और इसी का परिणाम है, आप जानते हैं कि हम लेबनान में Hezbollah को देख रहे हैं, तो यमन में Houthi को देख रहे हैं, तो सीरिया में तमाम ऐसे ग्रुप हैं, बहुत सारे ग्रुप हैं। तो चलिए, इराक में भी कई ग्रुप हैं। और यहां एक बड़ी बात और मैं आप सबको कहना चाहूंगा कि यहां सबसे खास बात क्या है कि ये जो Islamic revolutionary guard corps है ईरान का, यानी कि ईरान की जो रेगुलर आर्मी है, उसी का एक अंग है कुद्स फोर्स। अब इसको कुद्स पढ़ते हैं या कुछ और बोलते हैं, प्रोनाउंसिएशन क्षमा कीजिएगा अगर गलत हो जाए तो। कुद्स फोर्स क्या करती है? कुद्स फोर्स ही एक्चुअली जितने भी proxy group हैं, जितने भी proxy group हैं, उनके साथ वो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट के रूप में काम करती है। ठीक, यानी कि Hezbollah हो गया, हमास हो गया, Houthi हो गया, तो इन सब से जो समन्वय करेगा, कोऑर्डिनेट करेगा, संपर्क में जो रहेगा या रहता है, वो कौन हो गया? कुद्स फोर्स हो गई। अब कुद्स फोर्स इन सभी proxy ग्रुप्स को क्या-क्या कराती है, तो उनको ट्रेनिंग यही देती है, वेपन यही देती है, फंड यहीं से आता है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जितने भी proxy ग्रुप हैं ये वास्तव में ईरान से फंडेड हैं, है ना। आपको दिख गया, ईरान से फंडेड हैं, वेपन भी पाते हैं और ट्रेनिंग भी पाते हैं। ये अलग बात है कि अभी बहुत बड़ी समस्या ईरान के सम्मुख खड़ी हो गई है। यदि ईरान वॉर में सीधे इन्वॉल्व हुआ, जो कि ऐसा लगता है कि अब ईरान की गले की हड्डी बन चुका है, और अगर ईरान शामिल हुआ तो उसके क्या-क्या रिपरकशंस होंगे, अभी थोड़ी देर बाद वो भी चर्चा दो चार मिनट में मैं करूँगा। पहले जो मुख्य मुद्दा आज हमारा है उसको फिनिश करते हैं। अब देखिए यहाँ फाइटर्स कहाँ से आते हैं। तो पहली बात तो ये देखें कि इस्लामिक जगत में और पूरी दुनिया में एक ऐसी मान्यता है कि शिया और सुन्नी दोनों एक दूसरे के विरोधी हैं, लेकिन ईरान के इन proxy forces में ये बड़ी आश्चर्यजनक बात है कि शिया और सुन्नी दोनों समुदायों के लोग शामिल हैं। और इसका मतलब ये हुआ कि जो ग्रुप हैं वो कुछ ग्रुप शिया समुदाय से संबंधित हैं, जिसमें शिया बहुल, जो कि शिया बहुल देशों में पाए जाएँगे, और कुछ जो है सुन्नी बहुल देशों में पाए जाएँगे। ये बड़ी बात है, है ना? तो आप देखिए ये आश्चर्यजनक है, लेकिन ठीक है, शिया मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज इराक और लेबनान। आप जान रहे हैं कि लेबनान में Hezbollah के साथ Israel का वॉर लगातार चल ही रहा है। और देखा जाए तो फिर आपको इराक में कई ग्रुप हैं, मैंने तो दो ही ग्रुप का नाम, दो तीन ग्रुप का ही नाम लिखा है। एक है बद्र ऑर्गेनाइजेशन, दूसरा है Hezbollah हराकात, तीसरा है कताइब हरा, कताइब Hezbollah. ऐसे कई ग्रुप हैं जिसमें एक एक ग्रुप में 20 20 30 30 और दस हजार तक के भी लड़ाके हैं, और ये अपने आप को लड़ाके ही मानते हैं। ठीक है, आप भी यही मानिए। ठीक, अब इसी तरह से आप देखेंगे कि दूसरा जो शिया मेजॉरिटी वाला देश है वह है लेबनान, और लेबनान में Hezbollah है। ठीक है, और आपको पता ही हो गया है कि Hezbollah, अभी कुछ दिनों पहले मैंने एक शॉर्ट बनाया था जिसमें बताया था कि 1992 से हसन नसरल्लाह Hezbollah का नेता है, मुखिया है, जिसे अभी Israel ने 80 टन बम मार करके नेस्तनाबूद कर दिया है। 80 टन बम मारा। क्यों? क्योंकि लगभग 60 मीटर नीचे उनका बंकर था, तो उस बंकर को छेदना पड़ा। हाँ, वहाँ कोलेट्रल भी हुआ, क्योंकि जिस बिल्डिंग के नीचे वो बंकर बना हुआ था, आप सबको पता है कि उसमें सिविलियंस भी रह रहे थे। इसी तरह से आप देखोगे सुन्नी मेजॉरिटी कंट्रीज में तो फलस्तीन में दो बड़े ग्रुप हैं जिन्हें Iranian proxy माना जाता है, हमास और पैलेस्टीनियन इस्लामिक जिहाद नाम के दो ग्रुप हैं।
अब ये आ, मैटर ही मतलब परिदृश्य से बाहर हो गया, लेकिन किसी जमाने में हमास के साथ लड़ने वाला एक और फोर्स था वहां पर पैलेस्टीन यानी कि फिलिस्तीन में, जिसे फतेह कहा जाता था, अब वो नहीं रहा। चलिए, और इसी तरह से आप देखोगे तो सीरिया में फतेह मियोन ब्रिगेड, जानाबियान ब्रिगेड, कुवत अल रिदान रिधा, ऐसे अनेक जो है ग्रुप वहां भी हैं जिन्हें माना जाता है कि वे सभी कौन हैं, ईरान के proxy ग्रुप हैं। इसी तरह से अभी यमन में Houthi मूवमेंट के नाम भी आपके सामने आ रहे हैं और आपको यह भी पता है कि हाल ही में Israel पर Houthi विद्रोहियों ने भी अटैक किया था, ड्रोन हमले किए थे और अब Israel लगातार यमन में बम फोड़ रहा है और वहां के एक पोर्ट को भी लगभग उड़ा दिया है। एक्चुअली उस पोर्ट के उड़ जाने से क्या होगा तो Hezbollah को लेबनान में जो सप्लाईज हैं वह मिलनी बंद हो जाएंगी। तो ऐसे अनेक ग्रुप हैं जो Iranian proxy ग्रुप कहलाते हैं। ठीक, ये हमको क्लियर हो गया। अब देखने की बात यह है कि इन proxy ग्रुप के कारण Israel को इतनी समस्या क्यों है, तो इसका उत्तर एक इस वाले मैप में मिल जाएगा। आप देखेंगे तो ईरान यहां है, ये सीरिया, ये इराक और ये बेचारा छोटा सा लेबनान के बीच और फलस्तीन के बीच Israel यहाँ चलेगा नहीं, आपको दिख नहीं रहा होगा शायद, बहुत छोटा सा यहां ईरान है। ठीक है, एक मिनट मैं जरा लेता हूं रेड कलर, शायद चल जाए, नहीं चल रहा है, नहीं चलेगा इस पे, I am sorry. चलिए, तो देखिए बहुत इतनी इतनी सी जगह में यहाँ पर ये है, इधर ईरान, इसके सटा हुआ जो है इराक, और ये है सीरिया। ठीक है, ये बड़ा सही काम करने लगा। चलो, ये है सीरिया, ठीक है, ये है इराक, ये सर्कल, ठीक, और जो है ये जॉर्डन है, और आप जान लीजिए कि जॉर्डन Israel के खिलाफ नहीं जा रहा है। Israel यहां है छोटा सा, ये बेचारा, अब ये लेबनान है, लेबनान और दक्षिण में फिलिस्तीन। अब ये जो है Israel इन्हीं ग्रुप्स के प्रभाव, सॉरी, इन्हीं ग्रुप्स के चारों तरफ से इन्हीं ग्रुप से घिरा हुआ है और ईरान अपना मकसद इनके माध्यम से सॉल्व कर रहा है। ये तो बड़ी अलग और अजीब बात हुई है, लोगों को अंदाजा नहीं था कि जॉर्डन और इजिप्ट जो है वह क्या नहीं करेगा, वह यह है इजिप्ट, जॉर्डन और इजिप्ट जो है वो इनका सहयोग नहीं करेगा, ये अंदाजा किसी को नहीं था। सबको लग रहा था कि ईरान का सपोर्ट करने में जो है इजिप्ट भी जाएगा और यहाँ से मैंने बताया यहाँ पर जॉर्डन है, जॉर्डन भी जाएगा। ये बहुत छोटा सा देश है Israel, आप सब जानते हैं। अब Israel को ये लोग time to time time to time बम मारते रहते हैं और सात अक्टूबर की घटना भी उन्हीं में से एक है। एक और बात आप लोगों को यहाँ जाननी जरूरी है कि <coughs> सॉरी, ये जितने जितने ग्रुप हैं उनमें से सबसे ज्यादा अगर कोई ताकतवर ग्रुप है, सबसे ज्यादा जिसमें लड़ाके हैं, तो वो Hezbollah है। अब Israel ने अपने आप को सुरक्षित करने के लिए सबसे पहले क्या किया, और मैं आपको बता दूं कि इस टॉपिक में एक और चीज जुड़ी हुई है कि आखिर अब इन proxy forces का होगा क्या। तो मुझे ऐसा दिखने लगा है कि Israel बहुत ही प्लान्ड तरीके से पहले फलस्तीनी टेरिटरी में जो हमास का प्रभुत्वता या हमास के कारण उसको जो समस्या हो रही थी, हमास को उसने पूरी तरह से निपटा दिया। ऐसा माना जा रहा है कि फुल्ली हंड्रेड परसेंट तो न्यूट्रलाइज नहीं हुआ है हमास, लेकिन इतना जरूर है कि हमास को लगभग नेस्तनाबूद कर दिया। तो अब उसे गाजा में कोई ज्यादा प्रॉब्लम है नहीं, तो अब उसने अपने नॉर्दर्न बॉर्डर को सिक्योर करना शुरू किया। और चूंकि जब, अच्छा ये एक बात और समझ लीजिए, मुझे लगता है कि ईरान से भारी भूल हो गई। जब हमास और Israel का वॉर चल रहा था तो उस समय जो अक्टूबर में ही, लास्ट ईयर की बात कर रहे हैं, उस, उस समय तो से शुरू हुआ मान लीजिए इनकी बदमाशी हमास की, और फिर बीच में Hezbollah ने भी कुछ कुछ बमबारी की। तो इधर फिर जब Israel और हमास आपस में भिड़े हुए थे तो उसमें भी Hezbollah कूद गया, यानी कि ईरान ने जानबूझकर को करके उसकी एंट्री करवाई होगी। तो जब Hezbollah कूदा यानी ईरान को अब जो है हमास तक तो बात समझ में आती थी कि चलो Israel का फलस्तीन का आपस में जो जेरूसलम और गाजा पट्टी को लेकर के झगड़ा है उसके कारण ये हो रहा है, वहां तक चल जाता। लेकिन जब Hezbollah की एंट्री हो गई तो सबने यही मान लिया, पूरा विश्व ये मान रहा है कि ईरान जो है अब इसमें शामिल, और ईरान शामिल है। अब देखिए ईरान किस किस तरह के स्टेटमेंट देना शुरू कर चुका है।
तो कहने का मतलब ये हुआ कि अब हमास को लगभग फिनिश करने के पश्चात लगभग ज्यादातर हमास के लड़ाके सब छोड़ करके भाग गए हैं पैलेस्टीन, कोई वहाँ है नहीं, जो थोड़े बहुत बचे होंगे वैसे तो बचे नहीं। और अब देखिए कि अब वो Hezbollah की तरफ अपना कदम बढ़ा दिया। अब इसी में यमन भी कूद गया, Houthi. अब जब Houthi कूद गए तो हूतियों के आने से यहां पर एक बड़ी समस्या हो गई। हूतियों के आने से अब ईरान, Israel के लिए यह जरूरी हो गया है कि अब वो हूतियों पर भी बमबारी करे, और वो कर रहा है। तो ऐसे में अब ऐसा लगने लगा है, मैं आपको स्पष्ट बोल रहा हूं, ऐसा लगने लगा है कि Iranian proxy का समय आ गया है। तो वहीं दूसरी ओर अगर ईरान इस वॉर में डायरेक्टली पार्टिसिपेट करा, यानी कि उसकी रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स शामिल हुई, तो पूरा का पूरा नाटो और अमेरिका सीधे इन्वॉल्व हो जाएगा। और हसन नसरल्लाह के मौत के पश्चात आपने देखा कि जो बाइडन ने सीधे स्टेटमेंट दिया कि बहुत अच्छा हुआ वो मारा गया, है ना। तो इसका मतलब यह है कि अमेरिका कभी भी किसी भी कीमत पर छोड़ने वाला Israel को है नहीं। तो दूसरी ओर आपने यह भी देखा कि नेतन्याहू जब यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली में अपना भाषण दे रहे थे तो वो किस तरह से गरज रहे थे, और यहां तक कि उन्होंने यूनाइटेड नेशंस को भी एक तरह से क्रिटिसाइज कर दिया, आलोचना की, कहते हैं कि कुछ नहीं बदला यहां, कुछ बदला ही नहीं, हम जहां थे वही हैं। तो कहने का मतलब यह हुआ, और उसी मंच से उन्होंने कहा, उसी मंच से उन्होंने कहा कि हम Israel की सुरक्षा को किसी भी उस पर जाने नहीं देंगे। बाद में फिर उन्होंने स्टेटमेंट दिया ईरान को धमकाते हुए कि कोई भी ये ना समझे कि वो हमारी पहुंच से बाहर है। ईरान का नाम नहीं लिया, लेकिन ये कहा। इसका मतलब साफ है कि अब Iranian proxy को या तो समाप्त होना होगा या समाप्त कर देगा Israel, और अगर इनके सपोर्ट में, इनको बचाने के चक्कर में ईरान पार्टिसिपेट करता है वॉर में डायरेक्टली अपनी आर्मी के साथ, अभी तो proxy लड़ रहे हैं, तो ईरान के लिए बहुत बड़ा संकट खड़ा होगा। अब देखिए, इसमें भारत के भी निहितार्थ हैं। भारत के निहितार्थ ये हैं कि हम ईरान में ठीक ठाक इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं, चाबहार में हमारा निवेश है। तो वहीं दूसरी ओर अगर मिडिल ईस्ट में ये हुआ ईरान सीधे युद्ध में आया तो सप्लाईज पर बुरा प्रभाव पड़ेगा, ऑयल और गैस की कीमतें तेजी से बढ़ सकती हैं। तो ऐसे में जहाँ एक तरफ वैश्विक अर्थव्यवस्था को संकट है, वहीं दूसरी ओर भारत को भी सीधे-सीधे संकट है, खतरा है। मतलब लड़ाई का खतरा नहीं है, आर्थिक नुकसान है। वही तीसरी ओर एक तरह से यह भी कहा जा सकता है कि थर्ड वॉर जैसी सिचुएशन पैदा हो जाएगी। लेकिन थर्ड वॉर जैसी सिचुएशन नहीं पैदा होगी, इसके पीछे एक बड़ा कारण है कि अरब कंट्रीज ने अपने आप को सीधे बाहर कर लिया। अभी वहाँ के प्रिंस का, सऊदी अरब के प्रिंस का स्टेटमेंट भी आया कि हम मक्का को राजनीतिक अखाड़े का अड्डा बनने नहीं देंगे। उनका कहने का मतलब था कि धर्म के नाम पर पॉलिटिक्स करने नहीं देंगे। दूसरे शब्दों में वो ये भी कहना चाह रहे हैं कि हमको इन सब चीजों से लेना देना नहीं है। और एक और बात आपको बता दूँ, आपको शायद पता भी होगा कि Israel के साथ अब्राहम अकॉर्ड हुआ है यूएई का, है ना? तो जो अब्राहम अकॉर्ड हुआ है अरब कंट्रीज के साथ, वह भी ये सुनिश्चित करता है कि अरब इनके विरुद्ध, Israel के विरुद्ध नहीं आने वाला है। जॉर्डन ने अपने पीछे, अपने आप को पीछे कर लिया, इजिप्ट ने पीछे कर लिया, दो बड़े देश अपने आप को पीछे कर लेते हैं। तो इस समय ईरान के सम्मुख अब ये जो लड़ाई है वो गले की हड्डी बन गई है, न वो निगल पा रहा है न तो उगल पा रहा। और एक और बात, ईरान की घबराहट भी इस बात से स्पष्ट हुई है जब उसने कहा कि दुनिया के सभी देशों को इसका विरोध करना चाहिए, एक साथ आना चाहिए, मुस्लिम ममालिक को एक साथ आना चाहिए, तो वहीं उसने यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग बुलाए जाने का भी प्रस्ताव किया है। यानी कि ईरान खुद से लड़ना नहीं चाहता। तो क्या proxy के द्वारा Israel को लगातार परेशान करने की उसकी रणनीति चलती रहेगी? तो Israel ने कह दिया कि ये मैं अब सफल नहीं होने दूँगा। और आपने मीडिया रिपोर्ट्स वगैरह में शायद सुना भी होगा कि हसन नसरुल्लाह को मारे जाने, मारने के लिए 20 साल से काम कर रहा था Israel. इसका मतलब एक बहुत लंबी बड़ी योजना रणनीति के पश्चात Israel अब एक तरह से निर्णायक लड़ाई लड़ रहा है। ऐसी सिचुएशन में यदि ईरान, फिर से मैं कह रहा हूं, यदि ईरान शामिल हुआ तो जहां पूरे विश्व पर आर्थिक समस्या, पूरे विश्व के लिए आर्थिक समस्याएं उत्पन्न होंगी, वहीं भारत के आर्थिक हितों पर भी विपरीत प्रभाव पड़ेगा। और फिर ईरान या मिडिल ईस्ट के पूरी तरह से अशांत हो जाने का परिणाम यह भी है कि पूरा एशिया उससे प्रभावित होगा ज्यादा। और एक और बात है, ईरान इस समय युद्ध में क्यों नहीं आ सकता? क्योंकि उसको इतना बहुत क्लियर कट अंदाजा भी है कि अभी रूस उसे आउट ऑफ द वे जाकर के हंड्रेड परसेंट सपोर्ट नहीं कर सकता है। रशिया यूक्रेन के साथ वॉर में बिजी है और शायद वेस्ट जो है रशिया यूक्रेन वॉर को अभी और लिंगर ऑन करने के मूड में है, जब तक कि ये मिडिल ईस्ट में Israel और Iranian Proxy और ईरान का मसला हल नहीं हो जाता। लेकिन इसके एक और परिणाम आने की संभावना मुझे अभी से ही दिख रही है कि मिडिल ईस्ट के देश ईरान सहित अन्य जो भी देश हैं, अब इन्हें डेमोक्रेटिक प्रोसेस की ओर आना होगा। यह भी मैं बता दूं कि इस बात की भी पूरी संभावना है कि ईरान में तख्ता पलट हो जाए, ये संभावना है। हो सकता है आप लोगों को लगे कि बहुत ज्यादा मैं दूरदर्शी बात कर रहा हूं, लेकिन सत्य यही है मित्रों, ईरान में तख्ता पलट होने की पूरी संभावना है। तो देखते हैं आगे क्या होता है। हाँ, इतना जरूर है कि Iranian Proxy को आप समझ गए होंगे, Iranian Proxy को कैसे ईरान की आर्मी की ही एक बॉडी, एक पार्ट जिसे कुद्स फोर्स कहा जाता है, के यू डी एस उसका स्पेल है, वो जो है ट्रेनिंग दे रही है, फैसिलिटीज दे रही है, फंड दे रही है, यानी कि कांटेक्ट पॉइंट है वो दे तो रहा है ईरान ही। इसलिए पूरी दुनिया को इन proxy forces के प्रति कोई भी सहानुभूति नहीं है। ये अलग बात है कि दुनिया के कई देशों में, पाकिस्तान में, भारत के कश्मीर में भी हसन नसरुल्लाह के मारे जाने पर बहुत ज्यादा प्रतिक्रियाएं आई हैं, लोग नारेबाजी कर रहे हैं, जुलूस निकाल रहे हैं। तो वहीं ईरान के भीतर Hezbollah का भी कड़ा विरोध होने लगा है। और Hezbollah को आप जानते हैं, इसको सीरियन वॉर में बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस मिला था और सीरियन वॉर में बशर अल असद की सरकार को, बशर अल असद को सपोर्ट करने के कारण इसे बहुत ज्यादा फंडिंग भी आई थी। तो ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स हैं, लेकिन इन सभी कारकों के बीच मैं फिर से दोहरा रहा हूं, या तो अब ये क्षेत्र जो है डेमोक्रेटिक प्रोसेस में आएगा, या फिर इस बात की संभावना है कि ईरान में सिविल वॉर जैसी सिचुएशन होगी, Hezbollah का विरोध होगा। और Houthi तो बहुत छोटा सा संगठन है, पांच सात हजार दस हजार से ज्यादा उसमें लड़ाके नहीं हैं। अब देखते हैं आगे क्या होता है। Thank you, thank you very much.